हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? अभी अभी मैंने ओटीटी प्लेटफॉर्म पे एक मूवी देखी जिसका नाम है KABAAD-THE COIN. यकीन मानिए मूवी काफ़ी अच्छी है और इसकी अच्छाई दिखाता है इसकी आईएमडीबी रेटिंग जो कि है 9.3 आउट ऑफ 10। चोरी के सोने के सिक्के जो हीरो को मिल जाते हैं वह इसका क्या करता है और उसकी लाइफ में क्या-क्या चेंजेस आता है, सो लेट्स एक्सप्लेन। मूवी की शुरुआत में कुछ चोर म्यूजियम के सिक्योरिटी गार्ड को मारकर वहां रखे सोने के सिक्कों को चुरा कर ले जाते हैं। पुलिस वाले कुछ गुंडों को भी पकड़ते हैं मगर उनसे कोई मालूमात नहीं होता। कॉलेज का रिजल्ट निकलता है। Bandhan अपने परसेंट से काफ़ी खुश है, लेकिन उसकी दोस्त सविता 85% लाने के बावजूद भी काफ़ी दुखी हो जाती है। उसके पिता बाघमारे जी जो कि मोची का काम करते हैं, वे कॉलेज आते हैं और अपनी बेटी को किसी तरह समझा बुझाकर घर ले जाते हैं। Bandhan के पिता के पास कबाड़ की दुकान है। दोनों पति पत्नी पैसे के लिए एक दूसरे से लड़ रहे होते हैं कि तभी Bandhan वहां आता है और उनकी बातें सुनकर दुकान में रखा गुल्लक फोड़ देता है और वहां से भाग जाता है। तभी उसके पिताजी उसका पीछा करते हैं। बाघमारे जी और सविता वहां आते हैं और बताते हैं कि उसने कॉलेज में टॉप किया है। वे उसे गले से लगा लेते हैं। तभी Bandhan के पिता के मोबाइल में किसी का कॉल आता है। वह उन्हें बताता है कि उनके सामान से भरा हुआ ट्रक कहीं पलट गया है और सारा सामान खराब हो गया है। फिर पिता को हार्ट अटैक आ जाता है। वे उसे अस्पताल में भर्ती करते हैं, लेकिन उनकी मौत हो जाती है। पिता की मौत के बाद Bandhan कबाड़ की दुकान की जिम्मेदारी अपने ऊपर ले लेता है और वह गली-गली घूमकर कबाड़ इकट्ठी करने लगता है। कबाड़ इकट्ठी करते समय वह देखता है कि पानी में एक लाल रंग का बैग है, उसमें कुछ सिक्के पड़े हुए हैं। वह उन्हें मामूली सिक्के समझकर अपने पास रख लेता है। अगले दिन कबाड़ इकट्ठी करते समय एक लड़की जिसका नाम Roma है वह उससे मिलती है और अपने घर आकर एक खराब सामान को ले जाने की बात कहती है। Bandhan एक दिन बाघमारे जी जो कि सविता के पिता हैं उनसे मिलने आता है। बातों-बातों में उसे पता चलता है कि उनके घर की हालत ठीक नहीं है। वह उन्हें एक सोने का सिक्का देकर चला जाता है। Bandhan अगले दिन Roma के घर जाता है। वह उसे एक खराब वॉशिंग मशीन दे देती है और उससे दोस्ती कर लेती है। अगले दिन बाघमारे जी Bandhan से मिलते हैं। वे बहुत खुश नजर आ रहे थे। वे Bandhan को बताते हैं कि उन्होंने वह सिक्का एक ज्वेलरी शॉप में 2 लाख रुपए में बेच दिया है। ज्वेलरी शॉप वाले ने उन्हें यह भी बताया था कि वह सिक्का चोरी का है, लेकिन अपने लालच के कारण वह उसे खरीद लेता है। वे Bandhan को और सिक्कों के बारे में पूछते हैं, लेकिन Bandhan उन्हें कुछ नहीं बताता। वह अगले दिन सिक्कों को लेकर पुलिस थाने जाता है, पर वहां वह देखता है कि कुछ कैदियों की पिटाई हो रही है। वह उन्हें देखकर वापस आ जाता है। वह अगले दिन सिक्कों को लेकर फिर थाने जाता है। वहां वह देखता है कि एक पुलिस वाला घूस ले रहा है और एक पुलिस वाला किसी बंदे को मार रहा है। वह फिर यह देखकर वापस आ जाता है। Bandhan अपने घर में सिक्कों की गिनती कर रहा होता है कि कुछ पुलिस वाले एक बंदे को मार रहे होते हैं सिक्कों की तलाश में। थोड़ी देर बाद उसे भी पकड़ के लाते हैं और उससे भी पूछताछ करते हैं। कुछ मालूमात न होने पर उसे मार पीट कर छोड़ देते हैं।
अगले दिन बंधन के पास Roma का कॉल आता है। वह उसे बताती है कि उसने कुछ नया सामान लिया है जिसे उसको सेट करना है। वह उसके घर जाता है। सामान सेट करने के बाद पुराना सामान वह बंधन को दे देती है। तभी बंधन एक लड़के की फ़ोटो उसके साथ देखता है। वह बताती है कि वह सैम है और उसका बॉयफ्रेंड है। फिर वह वहाँ से चला जाता है। अगले दिन बंधन Roma के घर आता है और एक ताज़ी मछली लाता है। वह उससे इनडायरेक्टली प्यार का इजहार करता है। Roma इस बात पे हंसती है और उससे मजाक मजाक में कहती है कि क्या वह उसके लिए एक कार ला सकता है, उसे एक मकान दिला सकता है। वह हाँ बोलता है, लेकिन फिर भी Roma इसे सीरियसली नहीं लेती। तभी बंधन उसे I love you बोलकर उसे एक सोने का सिक्का देता है और वहाँ से चला जाता है। वह उसे देखती रह जाती। Roma उस सिक्के को एक ज्वेलरी शॉप में दिखाती है, जहाँ उस सिक्के के बदले उसे 25 लाख रुपए मिलते हैं। Roma उस सिक्के के बारे में अपने boyfriend Sam को बताती है। सैम वह पिक्चर देखकर समझ जाता है कि यह वही सिक्का है जो म्यूजियम से चोरी हुआ था। वह Roma को सिक्के से संबंधित एक न्यूज़ भी दिखाता है। इधर पुलिस वाले भी सिक्के की चोरी करने वाले अपराधियों की तलाश में जुटे हुए हैं। फिर हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें सिक्कों की चोरी करने वाले पैसों के लालच में आपस में ही लड़कर मर जाते हैं। इधर एक और गैंग भी है जो उस सिक्के की तलाश में लगी हुई है। Roma सैम के कहने पर बंधन से प्यार का दिखावा करती है ताकि वह उससे सिक्के की जानकारी निकाल सके, लेकिन उसे कुछ भी मालूमात नहीं होता। एक दिन शाम को कुछ गुंडे उस ज्वेलरी शॉप वाले जिसे बाघमारे जी ने वह सिक्का बेचा था पकड़ लेते हैं और उसे बाघमारे जी के बारे में जानकारी हासिल करते हैं। सैम भी सिक्कों की तलाश में बंधन को मारने आता है, लेकिन बाघमारे जी उसे मारकर भगा देते हैं। ज्वेलरी शॉप वाले के कहने पर कुछ गुंडे भी सिक्कों की तलाश में बाघमारे जी के पास आते हैं, लेकिन वो भी उन्हें भगा देते हैं। अगले दिन बाघमारे जी के शॉप के आगे न्यूज़ वालों और लोगों की भीड़ लग जाती है, क्योंकि उसकी बेटी सविता ने यूपीएससी पास करके आईएएस का एग्ज़ाम क्लियर कर लिया है। शाम को बंधन सिक्के निकालकर Roma के घर चले जाता है। इधर पुलिस वाले ज्वेलरी शॉप वाले की गवाही पर बाघमारे जी को शॉप से उठाकर ले जाते हैं। बाघमारे जी से बंधन से सिक्के मिलने की बात सुनकर पुलिस वाले उसके शॉप में आते हैं और खूब तोड़फोड़ करते हैं, लेकिन उन्हें बंधन के शॉप से कुछ नहीं मिलता। पुलिस बंधन की तलाश में जुट जाती है। बंधन Roma के घर आता है और उसे सिक्कों की थैली दिखाता है। तभी पीछे से सैम उस पर हमला कर देता है और उसे जान से मारने की कोशिश करता है। Roma उसे मना करती है, तभी सैम उसे भी पैसों के लिए छोड़ देने की बात कहता है। Roma किसी तरह उससे गन छीनकर उसे मार डालती है। वे लोग वहां से भाग जाते हैं। तभी पुलिस बंधन की तलाश में वहां पहुंचती है और वहां सैम की लाश मिलती है। Roma बंधन को कार में जाते हुए बताती है कि सैम उसका ड्रग्स पार्टनर था, फिर वह उसका बॉयफ्रेंड बन गया। एक दिन Roma के पिता ने ड्रग्स उसके कमरे में देख लिया, तब से वह सैम के साथ भागकर यहाँ चली आई।
Roma Bandhan के साथ चर्च पहुंचती है। वहां वह पादरी से अपनी पूरी कहानी बताती है और सैम के मर्डर के लिए कन्फेस करती है। पादरी उनके पिता ही होते हैं जो उनकी कहानी सुनने के बाद उसे माफ़ कर देते हैं। तभी चर्च में गुंडे आ जाते हैं और वो उससे बंधन के बारे में पूछने लगते हैं। तभी वहाँ पुलिस आ जाती है और इनमें लड़ाई शुरू हो जाती है। लड़ाई में कुछ गुंडे और कुछ पुलिस वाले मारे जाते हैं। सैम की मर्डर के लिए Roma को पुलिस वाले पकड़कर ले जाते हैं। कोर्ट में Roma की पेशी चल रही होती है कि बंधन वहां आता है और सारे सिक्के सौंपकर Roma को छोड़ देने की बात वह कहता है, लेकिन Roma ने मर्डर किया होता है, इसलिए जज उन्हें आजीवन कारावास की सज़ा सुनाते हैं। जेल जाते वक्त Roma बंधन से कहती है कि उसने कभी उससे प्यार नहीं किया, उसने सिक्कों के लालच में उसके साथ झूठा प्यार किया था। सच्चा प्यार तो सविता उससे करती है जो उसे आज तक नहीं कह पाई। Roma उन्हें मिलाकर पुलिस की गाड़ी में बैठ जाती है और मूवी यहीं समाप्त हो जाती है। यदि आपको कहानी अच्छी लगे तो सब्सक्राइब जरूर करें और हमें यह भी बताएं कि आगे आप कौन सी मूवी का एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हैं। Thank you.